नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारी YouTube चैनल सिवम कंप्यूटर इस्टिट इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप Excel का यूज करते हैं तो अगर आप भी Serial Number को ड्रैक करते हैं और फारमूले के साथ भी उसके बाद आपको इभी बताएंगे कि नॉर्मल जो सेरियल नमबर होता है और डायनेमिक सेरियल नमबर किस तरीके से काम करता है तो चव्री आज कि इस वीडियो में साड आपको प्रखन. तो यहां पर सहां सैंक डीलेटेड तो यहां पर देखे हमारे पास xl है किशीरिल कोई भी डेग करते हैं तो नॉरमल थरीके सरी चाहल हम क्या करते हैं जिससे आप के आप ग्जामफल दिखते होंगे यह और नॉरमल आपका स्हिट्स का अगर आपका एक भी रो अगर आप सेलेट करेंगे और इसको डिलीट करेंगे तो आपका उस रो का पूरा डेटा देखे डिलीट करेंगे तो यहां पर देखे पूरे रो का यहां पर डेटा हमारा डिलीट हो गया है जो कि हमने थ्री नंबर का डेटा हमने यहां से डिलीट कि यहां पर देखाते हैं यहां पर पास इक डाइनेमिक यहां पर पर देटा है अब हम किस तरीके से यूज़ करते हैं अगर हम क्या करते हैं यहां से ओक्सर्ट करें और यहां यानि यह हमारा होता है डाइनेमिक आपको डाइनेमिक दो ऐसे टाइप बताएंगे जो कि आप लगा सकते हैं और आपको सिरियल नमबर जो नॉर्मल तरीके से हैं जो ज्यादा तरी यूज करते हैं यह आपको तीन टाइप के बताएंगे तो चली स्टार्ट करते हैं और सबस पहले इसको formula को यूज कहने से लिए सबसे पहले आप समझ लिजिए कि यह formula कैसे काम कर रहा है तो इह जो formula हम बताएं गे यह बस row को आप को दिखाएगा यानि आप आप का जो भी रो है आपको बताएगा तो अगर आप क्या करेंगे यहाँ पर लगाएंगे एक्वल और आप लिखे रो उसके बाद यहाँ पर ब्रैकेट को ओपें और क्लोज कर दीजी आप जैसे इंटर करेंगे तो यह क्या होगा कि यह फार्मूला बताएगा कि आप इस र रो में है जैसा कि आप देख सकते हैं अगर आप यहाँ पर क्या करते हैं कि जैसे सेवन वाले पर क्लिक करते हैं अगर आप इक्वल यहाँ पर टाइप करते हैं रो और यहाँ पर ब्रैकेट ओपें क्लोज करकर इंटर करेंगे तो यहाँ पर देखे इस फार्मूला से बता करकट इंटर कर देना है तो देखिए यहाँ पर दो नंबर का दे दिया लेकिन हमें तो सीरियल नंबर के हिसाब से चलना है तो सीरियल नंबर के हिसाब से चलने के लिए आपको एक बार इसमे क्लिक करना है और कीबोर्ड से यह प्रेस करना है उसके बाद आपको क्या कर ना है, minus one से क्या होगा कि आपका जो लिखा है उसमें एक हमेशा minus हो जाएगा रो तो देखें इंटर करते हैं, तो यहां पर यहां पर one आ गया उसके बाद आपको क्या कर ना है कि आपको keyboard से shift और नीचे वाला यानि down button आपको arrow press करते हुए नीचे चले आना है इस तरीके से और आपको keyboard से control plus D press कर देना है तो देखें यहां पर हमारा जितना फील्ट है यहां पर सारा हुआ है। अगर हम क्या करते हैं की कुई भी data delete करते हैं जैसे हैं इसको हमें यहां से डिलिट कर देते हैं, जैसे हम 3 नमबर का अगर डेटा यहां से डिलिट करते हैं, तो यहां पर देखे हमारा 3 नमबर का होगा, लेकिन 2 नमबर हमारा सीरियल नमबर यहां पर आ गया है, यहांनि हमारा जो डेटा है वो डिलिट हो जा रहा है, लेकिन हमारा सबसे पहले इसको हम इस तरीके से करते हैं select और यहां पर हम करते हैं control c यानि copy उसके बाद यहां पर हम कर देते हैं paste यहां पर देखे हैं हमने paste कर दिया उसके बाद हम इसको select करते हैं और इसको delete करते हैं अब यहां पे हम बात करते हैं कि जो हमारा दूसरा format है डायनेमिक सीरियल नमबर का ओक किस तरीके से होता है तो यहां पे आपको क्या करना है कि आपको यहां पे जो सीरियल नमबर के नीचे लिखना इक्वल यानि फर्ष्ट वाले में उसके बाद यहां पे एक फार्मूला आता है जो कि आप देख सकते हैं यहां पे आपको लगाना है एग्री गेट का फार्मूला यहां पे आप इस तरीके से लगाईए उसके बाद यहां पे आप जैसे यहां पे लगाएंगे उसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे आपको दूसरे नमबर वाला उप्शन लेना है count आपको 2 भी लिख सकते हैं या तो आप count भी type कर सकते हैं तो यहाँ पे आपको लिखना है 2 उसके बाद 2 लिखने के बाद आपको लगाना है comma कामा लगाने के बाद आपको यहां पर ignore hidden row को select करना है या तो आप hidden ignore लिखिए या तो आप 5 प्रेस करिए तब भी आ जाएगा देखिए यहां पर आगया उसके बाद आपको फिर एक कामा लगाना है अब यहां पर दिखे लिखा array array का मतलब आपका जो serial number है जिसको आप दिखाना चाहते तो इसको आपका लिजे इस तरीके से select उसके बाद select करने के बाद आपको column लगाना है और column लगाने के बाद आपको बस यहां पर देखे आपको bracket जो दिया हुआ है इसके पहले यहां पर देखे पहला जो E1 लिखा हुआ है यानि serial number का आपको इसको कर लेना है select और keyboard से बस आपको यह 4 प्रेस कर देना है यह 4 प्रेस करने के बाद आपको क्या करना है bracket को close करकर enter कर देना है तो यहां पर देखे अभी हमारा यहां पर 0 आ रहा है तो यहां पर देखे 0 आ रहा है तो यहां पर हम क्या करते है फिर से वही formula लगाते है इसमें जो अभी हम लगाया थे यहां पर हमने लगाया था minus लेक तरीके से 1 आ गया है बस आपको वही system फिर से करना है shift और आपको down arrow प्रेस करते हुए सारे को select कर लेना है और keyboard से control plus d button प्रेस कर देना है तो आप जैसा कि देख सकते हैं हमारे यहां पर create हो गया है अब आपको दोनों में दिखाते हैं कि अगर हम saver number का row select करते हैं और delete करते हैं तो देखें आप इलिट करेंगे तो automatic देखें दोनों proper तरीके से हमारे काम कर रहे हैं यानि ए formula भी हमारा काम कर रहा है और यह वाला formula भी तो इस तरीके से dynamic का apg तरीके से serial number को बना सकते हैं अब चलिए हम बात करते है normal serial number किस तरीके से यूज होता है normal serial number यूज करने के तो अब हम क्या करते हैं यहां पर सबसे पहला जो step है इसको बताते है पहला step है serial number को जैसे यहां पर normal तरीके से करने के लिए आपको क्या करना है कि यहां पर लिखना है 1 उसके बाद 1 प्रेस करने के बाद आपको keyboard से control button प्रेस करते हुए और यहां पर side में plus का icon आएगा किस तरीके से काम किया जाता है तो यहां पर हमारा जो two number पर है आपको क्या करना है कि यहां पर आपको करने के लिए सबसे पहले यहां पर one type करना है और one type करने के बाद आपको बाहर क्लिक करना है column पर उसके बाद फिर इस पर क्लिक करना है और तो आपको यहां पर keyboard से आपक आपको अल्ट ई आई यस आपको प्रेस करना है आप जैसे यहां पर प्रेस करेंगे अल्ट ई आई यस आपको एक option आ जाएगा यहां पर देखे हम प्रेस कर देते हैं यहां पर देखे हम प्रेस कर देते हैं यहां पर देखे हम प्रेस कर देते हैं यहां पर देखे हम प्रेस क कर देना है जितना आपको number लेना है जैसे हमें 10 तक ले जाना है तो आपको यहाँ पर 10 type करकर बस ok कर देना है तो यहाँ पर देखिए हमारा 10 तक यहाँ पर देखिए हमारा feel हो गया है अब यहाँ पर हमारा जो third number आता है एक किस तरीके से काम करते हैं जो कि ज्यादा तर हम ज् तो इस तरीके से भी हमारा क्या होता है कि ईजी तरीके से आ जाता है यह देखिया हमारा होता है नौर्बर अगर आप इसमें से किसी भी डेटा को इस तरीके से डिलीट कर देते हैं तो हमारा डेटा डिलीट हो जाता है लेकिन अगर डाइनेमिक में आप इस तरीके से डिलीट करेंगे तो यह कोई आपका दिक्कत नहीं होगा यानि जो आपका serial number नहीं होगा जैसा कि आप देख सकते हैं यहीं दो हमारे different होते हैं serial number और dynamic serial number में I hope आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को जबूर लाइक करें अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रू सब्सक्राइब करें और अगर आप इसी तरीके से वीडियो देखना चाहते हैं तो हमें इस्ट्राग्राम पे फालो भी कर सकते हैं तब ते केल मिलते हैं किसी नेस्ट वीडियो पे और नेस्ट आपिक पे अप्ता प्रेकले जाइन